नमस्कार, मैं हूं आपके साथ खुशबू और आप देख रहे हैं Glibs.in। हमारा देश भारत अपनी सदियों पुरानी सांस्कृतिक विरासत के लिए विश्व भर में जाना जाता है। छत्तीसगढ़ की राजधानी के संस्कृत कोलेज में कुछ ऐसे ही विरासत को संजोकर रखने का प्रयास किया जा रहा है जिन्हें हम पांडुलिपि कहते हैं। ये दुर्लभ पांडुलिपियाँ 350 साल पुरानी हैं, जिन्हें प्रिजर्व करने का काम महाविद्यालय प्रबंधन कर रहा है। पेश है हमारी ये खास रिपोर्ट।
यह जो लाल कपड़ों में बंधे हुए अलमारी में बंद ये किताबें आप देख रहे हैं, दरअसल ये सामान्य लेख नहीं बल्कि यह पांडुलेख हैं। यह लेख लगभग 350 साल पुरानी दुर्लभ पांडुलिपियों का संग्रह है। लगभग 350 साल पुरानी इन पांडुलेखों में विशेष स्याही का प्रयोग किया गया है, जो आज की स्याही से बिल्कुल अलग है और इनके कागज़ भी सलामत हैं। भले ही इनमें लिखी पांडुलिपियाँ समझ में ना आए, लेकिन इनमें ज्ञान का सार छिपा हुआ है।
ये हस्तलिखित ग्रंथ ऐसा अपुष्ट सूत्रों से जानकारी जो मिली है मुझे, उसके अनुसार जो घूमने वाले साधु होते हैं उनके पास अलग अलग स्थानों से उन्होंने जो जो लोगों से प्राप्त करके इकट्ठा किया था, तो उनके सामने इसको प्रिजर्व करने की प्रॉब्लम आई, जिसके चलते उन लोगों ने यहाँ इस कॉलेज में, क्योंकि ये संस्कृत का है और इसमें ज़्यादातर संस्कृत और प्राचीन भाषाओं से संबंधित हस्तलिखित ग्रंथ हैं, तो उन्होंने यहाँ डोनेट कर दिया।
भारत जो अपनी सांस्कृतिक विरासत के लिए विश्व भर में जाना जाता है, 18वीं शताब्दी में लिखी गई ये पांडुलिपियाँ देखने में भले ही जर्जर लगे, लेकिन विद्वानों और महंतों ने जीवन के सार, ज्ञान और विज्ञान की सार्थकता, उपचार की पद्धतियाँ, विचार और मीमांसा आदि को इन पांडुलेखों में संरक्षित किया है। इन पांडुलेखों को संभालना इतना आसान नहीं होता। इन्हें संभालने के लिए एक विशेष केमिकल का प्रयोग किया जा रहा है, जो इन्हें बिखरने से बचाए रखता है।
इसको कैसे प्रिजर्व किया जाए, इसको लेकर के जो एक्सपर्ट्स हैं ऑल ओवर इंडिया से, वो आ करके उन्होंने हमें इसकी जानकारी दिया और उसी के आधार पर, उन एक्सपर्ट्स की राय के जानकारी के आधार पर इसको हमने प्रिजर्व किया हुआ है, जिसके लिए बहुत सारे केमिकल की ज़रूरत होती है, क्योंकि ये 1047 हस्तलिखित ग्रंथ में कागज़ों पे बनाई गई ये हस्तलिखित ग्रंथ हैं, तो इनको प्रिजर्व करने के लिए जिन केमिकल की आवश्यकता होती है उनको उसमें लेप करके हमने कपड़े में लपेट करके उसको प्रिजर्व करने के लिए रखा हुआ है।
वेद व्याकरण और ज्योतिष की शिक्षा देने वाले दूधाधारी श्री राजेश्री महंत वैष्णव संस्कृत महाविद्यालय में इस वक्त लगभग 1048 दुर्लभ पांडुलिपियाँ सहेज कर रखी गई है, जिनमें 8 ताड़पत्र लेख भी शामिल हैं। प्राचीनतम और दुर्लभ पांडुलिपियों के संग्रह को अब डिजिटल फॉर्म में बदलने की तैयारी लगभग पूरी हो चुकी है। इन दुर्लभ लिपियों की स्कैनिंग की जा चुकी है और अहमदाबाद से मंगाए गए सोल सॉफ्टवेयर के माध्यम से बहुत ही जल्द यह शोधार्थियों के लिए इंटरनेट पर उपलब्ध कराया जाएगा। हमारे आने वाली पीढ़ी को अपनी सभ्यता और संस्कृति से जोड़ने के लिए इन पांडुलिपियों का संरक्षण बहुत ही आवश्यक है।
छत्तीसगढ़ के एकमात्र संस्कृत महाविद्यालय रायपुर में विभिन्न प्रकार की पांडुलिपियाँ जो है, जो कि 300 से 400 साल पुरानी हैं, वो यहाँ पर उपलब्ध है। छात्रों को उनको लाइब्रेरी में रखा गया है, छात्रों को उपलब्ध कराया जा रहा है और उसके संरक्षण में भी लगातार प्रयास किए जा रहे हैं। आज हमने वहाँ के ग्रंथपाल से, महाविद्यालय के ग्रंथपाल से बात की और बात करने के बाद हमने पाया कि अब उसके डिजिटाइजेशन का काम जो है लगभग संपन्न होने वाला है, कंप्लीट होने वाला है। उसके बाद फिर उन्हें रिसर्च स्कॉलर के लिए पूरे देश में ऑनलाइन कर दिया जाएगा। कैमरा पर्सन भीमराव के साथ Manendra Patel, Glibs.in, रायपुर।
For more information, log on to www.glibs.in.